नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका एक बार फिर जीके सीरीज चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज हम फिजिक्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक गुरुत्वाकर्षण को कवर करेंगे, जहां पर दोस्तों इस टॉपिक से संबंधित टॉप 30+ MCQ देखेंगे। इसके अलावा दोस्तों अगर आप हमारे फिजिक्स के सारे वीडियो देखना चाहते हो, जहां मैंने पूरी फिजिक्स को टॉपिक बाय टॉपिक कंप्लीट किया है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फिजिक्स की वीडियो की Playlist की लिंक दी गई है, जहाँ पर आप जाकर फिजिक्स के सारे वीडियो देख सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, गुरुत्वाकर्षण के कारण दो पिंडों के बीच कौन सा बल कार्य करता है? तो आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आकर्षण बल। दोस्तों जो आकर्षण बल है दोस्तों इसको न्यूटन ने दिया था। न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का नियम है। नियम की बात करें दोस्तों, यह होता है जो आकर्षण बल होता है दोस्तों और दो पिंडों के द्रव्यमान m1 और m2 के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है। इसके अलावा दोनों पिंडों के बीच की दूरी r² के व्युत्क्रमानुपाती होता है। अगर दोस्तों आप कांस्टेंट हटाओगे दोस्तों तो यहाँ पर कैपिटल जी आ जाएगा, जहाँ पर दोस्तों इसको सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक बोलते हैं, जिसकी खोज दोस्तों हेनरी कैवेंडिश ने की थी। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम किसने दिया था? दोस्तों मैंने आपको भी बताया था, जो गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया था और न्यूटन ने दिया था। तो आपका option number A right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक कैपिटल जी की खोज किसने की थी? दोस्तों इसकी खोज की थी option number B Henry Cavendish. Next question, capital G का मान होता है। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन दोस्तों, आपको याद रखना है। दोस्तों जो कैपिटल जी का मान होता है वह ऑप्शन नंबर ए 6.67 गुणित 10 की ऊपर -11 की घात न्यूटन मीटर स्क्वायर बटे किलोग्राम स्क्वायर। इसके अलावा दोस्तों आपसे कैपिटल जी का ऐसा ही मात्रक पूछ लिया जाता है, तो आपको बताना है न्यूटन मीटर स्क्वायर बटे kilogram square. Next question, small g का मान होता है। दोस्तों स्मॉल जी को गुरुत्वीय त्वरण बोलते हैं, जहाँ पर इसका आपको मान बताना है। इसका मान होता है ऑप्शन नंबर ए जो कि राइट आंसर है 9.8 metre per second square. Next question, sorry दोस्तों स्मॉल जी का मान निर्भर करता है। तो यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से किसी पर नहीं। दोस्तों जो गुरुत्वीय त्वरण होता है वह न किसी पिंड के रूप या आकार या द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के केंद्र पर एक पिंड का भार। दोस्तों जो पृथ्वी के केंद्र पर एक पिंड रखा हुआ है तो उसका भार क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर डी 0 होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की सतह पर स्मॉल जी का मान होता है। ऑप्शन नंबर सी अधिकतम। दोस्तों पृथ्वी की सतह पर किसी पिंड का जो मान होगा वह अधिकतम होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की सतह से ऊपर या नीचे जाने पर स्मॉल जी का मान, तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी घटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विषुवत रेखा इक्वाटर पर स्मॉल जी का मान होता है, तो option number B right answer है न्यूनतम। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के ध्रुव पोल पर स्मॉल जी का मान होता है, तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए अधिकतम। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो ध्रुव की बात होती है तो ध्रुव पर स्मॉल जी का मान अधिकतम होता है, विषुवत रेखा पर न्यूनतम होता है, पृथ्वी के केंद्र पर शून्य होता है और पृथ्वी की सतह पर अधिकतम होता है, और पृथ्वी की सतह से ऊपर या फिर नीचे जाने पर जो जी का मान में कमी आती है, मतलब घटता है। दोस्तों थोड़ा कंफ्यूज करने वाला है तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्मॉल जी का मान सर्वत्र होगा? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी अंटार्कटिका के कैंप में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने न्यूटन से पहले ही पता लगा दिया था कि वस्तुएं पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती हैं? तो आपका सही answer option number C Brahmagupta, जो दोस्तों भारत के में ही निवास करने वाले थे। इन्होंने न्यूटन से पहले ही पता लगा लिया था कि जो वस्तुएं होती हैं वो पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के घूर्णन गति बढ़ने पर जी का मान, तो right answer option number B कम होता है। दोस्तों जो पृथ्वी की घूर्णन गति होती है अगर दोस्तों बढ़ती है तो यहाँ पर स्मॉल जी का मान कम होगा। इसके अलावा दोस्तों अगर पृथ्वी घूर्णन गति कम होती है तो स्मॉल जी का मान बढ़ता है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाते हैं तो स्मॉल जी का मान, तो right answer option number A बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्रमा पर हुए बम विस्फोट की ध्वनि पृथ्वी पर सुनाई देगी। अगर दोस्तों अगर चंद्रमा पर कोई बम विस्फोट होता है तो ध्वनि पृथ्वी पर सुनाई देगी या नहीं, अगर सुनाई देगी तो कितने समय बाद? तो right answer option number D नहीं सुनाई देगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब लिफ्ट ऊपर की ओर जाती है तो लिफ्ट में स्थित पिंड का भार। दोस्तों जो लिफ्ट होती है और उसमें किसी वस्तु या पिंड रखा हुआ है या दोस्तों आप खुद ट्रेवल कर रहे हैं तो आप जब ऊपर की ओर जाते हैं तो आपको अपना भार कैसा प्रतीत होता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बढ़ा हुआ प्रतीत होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप पिंड में सॉरी दोस्तों लिफ्ट में धीरे धीरे नीचे की ओर आते हैं तो आपको अपना भार घटा हुआ प्रतीत होगा। अगर दोस्तों आपसे पूछ लिया जाता है कि जब आप लिफ्ट से धीरे धीरे नीचे की ओर आते हैं तो आपको अपना भार कैसा महसूस होगा, तो सही आंसर होगा घटा हुआ प्रतीत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे उतरते समय लिफ्ट की डोरी टूट जाए तो एक मुक्त पिंड की भांति नीचे गिरती है, तो ऐसी स्थिति में पिंड का भार, option number C right answer है पिंड का भार शून्य होगा, क्योंकि दोस्तों एक मुक्त पिंड की भांति नीचे की ओर गिरती है तो इस स्थिति में जो किसी पिंड का भार होगा वह शून्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, परिक्रमण काल रोटेशन टाइम किसे कहते हैं?
तो right answer option number C, सूर्य के चारों ओर ग्रह एक चक्कर जितने समय में लगाता है और उसका परिक्रमण काल हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य के निकटतम ग्रह बुध। दोस्तों यहाँ पर जो सूर्य के सबसे निकटतम ग्रह है वह बुध है। बुध का परिक्रमण काल कितने दिनों का होता है आपको बताना है। तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 88 दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य के दूर स्थित ग्रह वरुण का परिक्रमण काल होता है। तो right answer option number B 165 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, गृहीय गति के नियमों की खोज किसने की थी? दोस्तों यहाँ पर गृहीय गति के नियमों की बात हो रही है, तो गृहीय गति के नियमों की खोज जो की थी वह ऑप्शन नंबर ए केपलर ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गृहीय गति की खोज किसने की थी? दोस्तों यहाँ पर गृहीय गति की बात हो रही है, तो सही answer option number D Copernicus. और दोस्तों यहाँ पर बात होती गृहीय गति के नियमों की, तो सही आंसर होता केपलर। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान होता है। दोस्तों जो किसी वस्तु का पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान होता है वह होता है option number A 11.2 kilometre per second. Next question, पृथ्वी तल से किस न्यूनतम वेग से प्रक्षेपित किए जाने पर कोई रॉकेट पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण को पार करके अंतरिक्ष में चला जाएगा? दोस्तों अगर आप दोस्तों मैं आपको बता दूं जो रॉकेट होता है उसको अगर आपको पृथ्वी से बाहर भेजना है दोस्तों आपको किस वेग से, किस न्यूनतम वेग से आपको उस रॉकेट को प्रक्षेपित करना होगा? तो सही answer option number A 11.2 kilometre per second की वेग से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूस्थिर उपग्रह जियो स्टेशनरी सैटेलाइट का आवर्तकाल होता है। तो right answer option number B 24 घंटे। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी पिंड को पृथ्वी से 11.2 मीटर पर सेकंड के वेग से फेंका जाए तो पिंड, सो दोस्तों यहाँ पर 11.2 किलोमीटर पर सेकंड होगा के वेग से फेंका जाए तो पिंड पृथ्वी पर कभी वापस नहीं आएगा। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं। दोस्तों अगर किसी पत्थर को आप चांद पर या पृथ्वी पर लाते हो तो उसका द्रव्यमान हमेशा सेम ही रहेगा, उसके द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन जो भार होगा उस वस्तु या पिंड का वह बदलता रहेगा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के परितः घूमने वाले कृत्रिम उपग्रह से बाहर गिराई गई गेंद। दोस्तों जो पृथ्वी के बाहर दोस्तों ये कक्षा होती है जहाँ पर दोस्तों आप एक कृत्रिम उपग्रह यहाँ पर पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। दोस्तों अगर इस कृत्रिम उपग्रह से कोई गेंद गिराई जाती है तो वह पृथ्वी पर वापस आ जाएगी या पृथ्वी से बाहर निकल जाएगी।
या फिर दोस्तों चंद्रमा पर चली जाएगी? दोस्तों इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी, पृथ्वी के परितः उपग्रह के समान आवर्तकाल के साथ उसी की कक्षा में घूमती रहेगी। दोस्तों जो गेंद होगी वह उसकी कक्षा में घूमती रहेगी। ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी तुल्यकारी उपग्रह की पृथ्वी की सतह से ऊंचाई लगभग कितनी होती है? तो right answer option number A 36,000 kilometre. Next question, tennis की गेंद मैदान की अपेक्षा किसी पहाड़ी पर अधिक ऊंची उछलती है क्योंकि? तो आपका right answer option number C, पर्वतों पर पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण कम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नज़दीक है? तो right answer option number B 1/6 भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की सतह पर किसी पिंड का भार 60 न्यूटन है तो चंद्रमा पर उसका भार क्या होगा? दोस्तों ये मैंने आपको बताया है जो चंद्रमा का भार होता है वह पृथ्वी की सतह का 1/6 भाग होता है। दोस्तों यहाँ पर चंद्रमा का भार बराबर 1/6 पृथ्वी पर किसी पिंड का भार। दोस्तों पृथ्वी पर किसी पिंड का भार है 60 न्यूटन। दोस्तों अपन को चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार निकालना है और पृथ्वी पर किसी वस्तु का भार है 60 न्यूटन, तो इसे 6 से काटेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 10 न्यूटन। तो चंद्रमा पर किसी पिंड का जो भार होगा वह 10 न्यूटन होगा। दोस्तों यहाँ पर आपका 10 newton right answer option number C. Next question, दोस्तों आपको यहाँ पर याद रखना है पृथ्वी तल के समीप चक्कर लगाने वाले उपग्रह की कक्षीय चाल, तो सही आंसर 8 किलोमीटर पर सेकंड। इसके अलावा दोस्तों विश्व का पहला कृत्रिम उपग्रह, तो सबसे पूछा जाता है कि विश्व का पहला कृत्रिम उपग्रह कौन सा है, तो आपको बताना है स्पुतनिक, जो दोस्तों USA ने 4 अक्टूबर 1947 को लॉन्च किया था। इसके अलावा दोस्तों आपसे पूछा जाता है कि भारत का पहला कृत्रिम उपग्रह कौन सा है, तो आपको बताना है आर्यभट्ट। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए हो और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आपके सब्सक्राइब करने से हम मोटिवेट होते हैं, इसलिए प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा।